गुद्ध मॉर्णिंग फ्रेंट्स जुडए इन दिस लेशन वी आर गोईंग टू लॉन अबावट कंटूनुस प्रेजन टेंस मित्रो अने पहला आपड़े त्रनकाड शिखी गायाच सादो वर्तमान काड, सादो भूत काड अने सादो भविश्च काड हवे आपने जो सिख्वाँ पटे जाई रिया आएचा टेंस नंबर फोर, it is called the continuous present tense चालू वर्तमान काड चालू वर्तमान काड, एटली शू चालू वर्तमान काड कोने के आमावाच चालू वर्तमान काड के आपनान उप्यों गियों बने छे तेना विश आपड़े विगतेवर महेती आपड़े उचुईसुग फियर इस टाइटल इस continuous present tense continuous इले चालू present इले वर्तमान टेंस इतले काड तो चालू वर्तमान काड the present continuous tense is used to show an action in progress and incomplete at the moment of speaking the present continuous tense is used to show an action कोई करिया चालू छे तिवू दर्शावा माटे चालू वर्तमान काड वापर वामा आवे चे and incomplete at the moment of speaking पन जहर आपड़े बोली रहावचे त्यारे एक करिया पूर्ण थाई होती नथी टूकमा किये तो चालू वर्तमान काड कोई करिया चालू छे त्यारे बोलानी चेकरिया चालू came एख त्यारे जालू वर्तमान काड वामा आवे चे तम्हीं साम्पड़ी रहा चें तो अत्रे तम्हीं साम्पड़वानी किरिया चालूचे तम्हीं साम्पड़ी रहा चें अपड़े रहाकाँ तरीके चालू वर्तमान काल तरीके आपड़े ओड़ की शकीए जे नियम उसु कहाँ चे, put the proper form of to be, M is a before the main verbs as per as the number of subject मुख्य क्रियापन नी पहला, करता ना वच्छम हो, जब to be M is a मुख्वामा आवे चे आवे चे चालू वर्तमां काड़ी चे चे रहे तो बी ना क्रिया पर तो primary auxiliary verbs मुख्य क्रियापन नी पहला, करता ना वच्छम बजब, मुख्य क्रियापन नी पहला, करता ना वच्छम बजब, आई, आई, वी, यू, ही, सी, इट, त्यामा आई नी साथे M आउस है, वी नी साथे R मुख्य सू, यू नी साथे R मुख्य सू, ही, सी, इट नी साथे, इज नी साथे R मुख्य सू, त्यमाच एनी पहला, करता नी पहला, करता नी पहला, करता नी पहला, करता नी पहला, करत ना बन्ती होया चैशन, Here is a picture of a girl who is going to the hospital के जाए, the hospital तरप जैरी होजे, to yya वाकर सहना चैशे, she is going to the hospital, तेयनी निफॉस्पितल जाही रही होजे, it means the action of, yes, the action of going to hospital is continue, any hospital is Jawa माटिने, जे करी आछे, dava खानी, Jawa माटिने जे करी आछे, ये चाली रही छे, तो M is अने R, तो अहिया सिनी साथ इस मुखवाम आवाँचो, इस पची अहिया गोइंग मुखले छे, त्याणी नी जही रही छे, कही तरप जही रही छे, त्याणी नी दबाखान तरप जही रही छे How to put the ing, suffix at the end of verbs, ing प्रत्य क्रियापद नी पाच्छड के विरित्य मुखवाम आवाचे, जो इलिए, if there is a letter, if there is e letter at the end of verb, but it is not pronounced, then remove e and put suffix ing, if there is letter e, जो क्रियापद नी पाच्छा नोक्सर e अपेल होए, at the end of verb, जो क्रियापद नी पाच्छा नोक्सर e अपेल होए, but it is not pronounced, प और ध्याण उच्चान ना थातो yam, remove e and put suffix ing, तो e काडिने ing प्रत्य मुखवाम आवाचे, यालाख्य लुछ जो क्रियापद छेल लेक्षर e होए, त्यान उच्चान ना थातो yam, तो e दुर्द काडिने ing प्रत्य मुखवामाँ चे, एक्जाम बचे, कम जाना स्पाइलें जाए चाए C-O-M-E यानो पाच्छानोक्षर E चे तो C-O-M पाच्छर E काड़ी ने इंज प्रते हम्मुक्वामाँ जाए विज रिच रिच व-R-I-T राइट इतल लखों तो एनी पाच्छानोक्षर E चे तो E काड़ी ने W-R-I-T-I-N-G एकाड़ी ने इंज प्रते If there is a consonant at the end of verb, जो किरिया पदना अन्ते वेंजन आपेलो होए, and वाविल is given before the consonant, it means अने अने आगानो सब्दव स्वर आपेलो होए, the consonant mark is double and suffix ing is put, तो E वेंजन ने बेवडा माँ आपेलो होए, ते वेंजन ने आगानो स्वर होए, तो वेंजन ने बेवडा माँ आपेलो हो रन, रन, पाच्छन अक्षर N छे, येशू छे, consonant, वेंजन छे, पण एनी आगानो अक्षर जे छे, A, U, येशू छे, स्वर छे, तो R, U, N, I, N, तो जो वेंजन छे N ने डबल बेवडा माँ आपेलो होए, तो रनिंग सब्दव होए, थसे, सिट, S, I, T, सिट एले बैसु पाच्छन अक्षर कॉंसर छे, ये आगान अक्षर स्वर छे, तो सिट, तो सिट, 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 वेंजन फरी ते ये बेवडा माँ आपेलो होए, रनिंग, सिटींग, राइट, पचिए पूटींग, गगणा मत्या बाद सब्दों छे, जाने आपड़े एक्जाम बता पादो, M, Is, आने, R, चालू वर्तमांकड़ामा, M, Is, आर आवेच, चालू पुतकड़ामा, Was, बैर आवेच, चालू भवेश्यकड़ामा, सेल, B, अने, Will, B, न उप्प्यों ठाया चे, तो पड़े चालू वर्तमांकाने इंद, M, Is, आने, R, न उप्प्यों करबानोंचे, करता प्रामान, आने साथे M मुकी शु, B नी साथे आपड़े R मुकी शु, U नी साथे पना आर मुकी शु, ही, C अने, इतनी साथे इस मुकी शु, तैमाज धीनी साथे आपड़े R मुकी शु, आयन जी प्रत्य मुकी वधराना सब्दिया मुकामा, से, here is a picture of a girl who is going to the school, से, she is going to school, तो तैया साथा तरब जाई रहे चे, here is another example, here is this picture of a girl who is indicating something, या तैया काई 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 रहे चे, I am writing a letter फुनु पत्र लखी रहो सु, I am writing a letter फुनु पत्र लखी रहो सु, Example I am talking on mobile फुन आपर बात्चित करे रहो सु, मोबाईल पर वाद करेंग, मैंसका ध्यक्सोन ओफ द्यक्सोन ओफ टॉकिंग अन मोबाईल इस कंटेनु लूपर वाद करवाने करिया चाली रही है जै here is a picture of bird, यहां एक पक्षि नू चीतर आपिए चर, a bird is flying, निगा दा a bird is flying, एक पक्षी उड़ी रहो चर, आकासमा a bird is flying, एक पक्षी उड़ी रहो चर keywords of continuous present tense, चालू वर्तमांकाणा उड़ोक सुचता सब्दो, look एटले जूओ, see एटले जो, hear एटले सामभण, listen एटले सामभण, now एटले अत्यारे, at present एटले हवे, at this time एटले आसमा, हब अध्धार चे सब्दों चा, के जैना कारण थी, के जैना लिधे आपने चालू वर्तमां कारणा चे सब्दों, चालू वर्तमां कारणा कारणा चे सब्दों, look एटले जूओ, see एटले जो, hear एटले सामभण, listen एटले सामभण, now एटले अत्यारे, at present एटले हवे, at this time एटले आसमा, बद्दाच identification वर्तमां चे जैना कारणा थी, आपने चालू वर्तमां कार उड़ अट्यारे पुस्तक वांची रहोचू, it means के मारी पुस्तक वांची रहोचू, it means के मारी पुस्तक वांची रहोचू, see एटले जो, see the birds are flying in the sky, जो, पक्षियो आकासमा उड़ी रहा चे, आपड़े क्या ग्रमता हो, तो आपड़े कुखने बता हो, see the birds are flying in the sky, के पक्षियो आकासमा उड़ी रहा चे, here are another examples, look that horse is running, जो, पिलो घोडो दोड़ी रहा चे, we are eating at present, अमें त्यारे खाई रहा चे, आपड़े कुखने सुचवा माटे, कुखने क्याव माटे, अथा आपड़े कुए विक्तिया आपड़े कायम बतावियो तो आपड़े के से, we are eating at present, अत्यारे खालना समय अत्यारे में खाई रहा चे, अत्यारे में खाई रहा चे, अनुदर एक्जामप, लिष्ण सांबड़ू, they are talking, सांबड़ो, त्यारे वातो करी रहा च, here two girls are talking, बीती चेतर याँ बेचो करियो, वियर सादे वातो करी रहे च, आपड़े कोन बीजा बिक्तियन बताव माटे, बोलीश्टा केचे लिशन सांबलो, धे आर टॉकिंग, को बिजा बेक्तियन ध्यान के न्दित करा हुँट, बिजा बेक्तियन क्या बाँ मात्ये आपड़े उखे से केचे, लिशन धे आर टॉकिंग, के थिवो बात्चित करी रहे Here is a picture of one boy who is singing, here he is singing, सांबडो, ते गाही रहा हो, अपड़े बता वाज करता होना, आपड़े कोईने क्या वा माते, in a huge audience, in a huge public, आपड़े युग कैता हो, here he is singing, सांबडो, ते गाही रहा हो, he is singing something, ते यां कई गाही रहा हो, छे Present continuous sense, मित्रो, खास हवे या, present continuous sense, which is just for the another way, बीजी रिते पन चालू वर्तमानकार ने अपड़े या ओड़े सकीए से, तो बीजी रिते चालू वर्तमानकार किवी ते वापर आमाँच, for short time action, टुंका गाड़ानी किरिया दर्शाम माटे, चालू वर्तमानकार for the short time action, for the short time action, मि टुंका गाड़ानी किरिया दर्शाम है, टुंका गाड़ाने फक्त, एस किरिया टुंका समय माँ पूर्ण थाई जती होयाच, बुवधारे महिना, 23 महिना सुधी, continuous रहती नथी, I am getting up early now a days, वो अत्यारना दिवसों माँ वहला उठी रहोचू, I am getting up early now a days, वो अत्यारना द वहला उठी रहोचू, I am going to bat late nowadays, वो अत्यारना दिवसों माँ वहला उठी रहोचू, I am going to bat late nowadays, वो अत्यारना दिवसों माँ मोडा सुधी रहोचू, I am going to bat late, वो अत्यारना दिवसों माँ मोडा सुधी रहोचू, I am going to bat late nowadays, वो अत्यारना दिवसों माँ मोडा सुधी अत्याना दिवस मा हूँ क्या बाहर नोकरी करतो हूँ, 10 नोकरी करतो हूँ, तो हूँ कवू, I am living in pattern, अत्याना दिवसों मा पार्टन मा रही रहा हूचू. अत्याना दिवस मा, जे तमारी करिया लॉंग टाम सुधी चालवानी नथी, for the short time, टुक समय मा पूण थी चालवानी नथी, I am taking lunch at 3 o'clock nowadays, अत्याना आमारे काम हूँ हूँ, I am taking lunch at 3 o'clock nowadays, I am taking lunch at 3 o'clock nowadays, हूँ अत्याना दिवसों मा त्रण वागे मारू लंच मारू बखपनू भोजन छे, अत्याना दिवसों मा त्रण वागे लई रही रही हूचू, तो मित्रो continuous present tense which is used for the another way, it is called for the short time action, टूंका गाणानी क्रिया दर्शा मारे जे आमारे nowadays, आवर nowadays नुप्यो करिय आपड़े वागे रशना बनावे सक्या जे, के जे क्रिया long time सुधी होती नदी, then present continuous tense which is uses for the short time future actions, नचिक ना भविशनी क्रिया दर्शा माटे, for short time future actions, जे आमा tomorrow नुप्योक चासे, tonight नुप्योक चासे, next week नुप्योक चासे, विगते बार आपड़े उधान जे, I am buying a bike tomorrow हुँ, I am buying a bike tomorrow हुँ आवथी काले bike खरी रहे रहे वह चुँ हम यह tomorrow सक्या यो ये तो भविश्यकार दर्शा माँचे, प्रविश्यकार क्यों धर्शा माँचे? for the short time action, for the short time future action, जे लगना भविश्या नहीं करिया दर्शा माटे, I am buying a bike tomorrow हुँ आवती काले बाइक खरेद बाद जाही रहे हो चुँ तो एनी इंदर आपड़े आएंजी प्रत्ते बिसके continuous present आपड़े वापड़े शक्किये छी एम गईन टो एमिघ़ा बाद टुमारो हुँ आवती काले आमदाबाद जाही रहे हो चुँ प्रेजन्ट मात हम्या रहे कही शक्कों वाजे रात रेख फिल्म जाही रहे हो चुँ I'm going for a movie tonight. वाँच नात्रे फिल्म जोवा जई रहे जो. I'm buying car next week. हुँँ आबता आठवाड़ी है, car खरीदवा जई रहे जो. I'm buying car next week. हुँँ आठवाड़ी है, car खरीदवा जई रहे जो. मित्रो present continuous trend, which is used for the short time future action. नजीकना भविशन नी क्रिया दर्शा माते या चालू वर्तमान काल वापरवा माँचे पले सब्त साधा भविशन उड़ोग्शो तरू सब्त अचाई नकार वाक्रशना, subject plus to be, plus not, plus verb, plus ing, plus अधवब, subject तरीक आई, वी, ही, सी, इत, त्यमस नो उप्यक्थाच्छा, त्यमस क्रिया पन्दी पाच्छा, ing सब्दा मुखिना, वधर आना सब्दा साथ्या, आपड़े, नकार वाक्रशना या जोई ये, Examples, he is not playing football, he is running, the football Rameeravavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavav तयानी नि लखी रही नहीं, but she's writing, she's not speaking, ketव बुलि रही नहीं, but she's writing, तयानी लखी रही जा, the dogs are not fighting, कुथर iOS जगडी रही नहीं, they are standing still, है यो सन्थ उभाँछे, The dogs are not fighting, but they are standing still, तो अजी सुधी सांत उभाँ छें Interrogative sentence structure, yes चालू वर्त मांका नी प्रस्नाथ वाक्के रस्ना, प्रस्नाथ वाक्के रस्ना, M is R ने वाक्के नी सर्ववात्मा मुक्वामाँ आवाच, त्यार बाद subject तरीके I, V, He, U, C, It, त्यांबर्ज, एने पाचा, I, N, J, प्रत्या मुक्वामाँ आवाच, इस डॉक्टर एक्जामीन तपेशन, सु डॉक्टर दर्दीने तपासी रहोच, त्या प्रस्नाथ वाक्के रस्नाथ वाक्के रस्नाथ, आपने हकार आने नकार वाक्के रस्नाथ माँ शु डॉक्टर दर्दीने तपासी रहोच, त्या प्रस्नाथ खक्री सिक्क्री सिख्या जचे, YES, डॉक्टर एक्जामीन तपासी रहोच, नकार वाक्के रस्ना आई रस्नाथ, NO, डॉक्टर दर्दीने तपासी रहोच, नाथी, NEXT, इस ठी स्तैंडिंस तेने हिवाच, YES, ल No, she is not standing. अपड़े यह केसे के, Is she standing still? सुरी सुरी त्या उभी रही चे. आपड़े हकर्मा वाखे राचना, अपड़े होद, Yes, she is standing. No, she is not standing. ना, त्याने उभी रही नधी. Is he teaching? सुते सिख्खी रही रही चे. Is he teaching? सुते सिख्खी रही चे. Is he teaching? सुते सिख्खी रही चे. हकर्मा आपड़े जवागा वाखे रही चे. Yes, he is teaching. No, he is not teaching. ना, त्याने सिख्खी रही नधी. Thank you, मित्रो. अथिया सुधी, आपड़े अंग्रिजी नियंदर सादो वर्तमान काल, सादो भुतकाल, सादो भविश्रकाल, तैया मैं चालू वर्तमान काल विशा आपड़े माही ती जोई गया. आपड़े नेक्स्ट टाइम, आपड़े चालू भुतकाल विशा आपड़े माही ती जोजो फरेधी मीत्रों, सारू अंग्रिजी शिखुआ, अंग्रेजी ने अपने बार काड आवडवा जरूरी ज़े आउपरां तमें टेंसी सिख्वा माड़ी यूटूब परभी जगाणाबदा वीडियो पन तमें जोई सक्वा चोगाणाबदा मटीरिस्मन तमने सारेवा मल सकाए जना काए तमें टेंसी ने इंदर इंप्रूमें लावे ने तमें पोता ने रीते अंग्रेजी भासाने विवस्ती सरेदे समस्ता वास्ता बोलता लगता तमें सेके सको चोगाँ ठेंक यू सो मच विल मीट अगें इन नेक्स्ट लेक्चर